हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है UP triple S C PET exam के UP SPECIAL के इस सेकंड पार्ट के वीडियो में। दोस्तों, आप जैसा सभी को पता होगा कि एक वीडियो ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने अभी तक उसको नहीं देखा है तो जाकर के उसको ज़रूर से देखिए और उसमें जो जो भी बातें मैंने कही हैं उन बातों को आप ज़रूर से करें, जिससे कि आप एग्जाम में बेहतर स्कोर कर सकें। तो चलिए UP SPECIAL का ये दूसरा वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं जिनको आपको पढ़ना चाहिए और आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, लेते हैं आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन। लेकिन क्वेश्चन लेने से पहले, जैसा मैंने आपको पहले वीडियो में भी कहा था कि आपको यूपी, UP SPECIAL पढ़ रहे हैं आप, तो आपको यूपी का मैप जरूर से देखना चाहिए। देखिए यहाँ पर मैंने पूरा यूपी का मैप लिया है। यहाँ पर इससे क्या पता चलेगा आपका, आपको पता चलेगा कौन-कौन से ऐसे ज़िले हैं जो यहाँ पर अन्य राज्यों को छूते हैं, अन्य राज्यों की सीमाओं को छूते हैं। ठीक है, और कौन-कौन से ऐसे ज़िले हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा को भी स्पर्श करते हैं। ठीक है, इससे आपको और दूसरी चीज़ क्या पता चलेगी, इससे पता चलेगा कि आपका जो प्रदेश है उसका आकार कैसा है। ठीक है, आप इसका आकार भी देख रहे हैं। तो इस तरीके से आपको सभी चीज़ पता चलेंगे। दिल्ली के यानी कि एनसीआर नेशनल कैपिटल रीजन के आसपास के कौन से जिले हैं ये भी देख करके आपको पता चल जाएगा। तो आपको मैप जरूर देखना चाहिए, मैप एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। ठीक है, आई होप आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। लेते हैं आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किसे कहा जाता है, मार्जिनल फार्मर किसे कहा जाता है। तो ऐसे किसान जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि होती है उन किसानों को सीमांत कृषक कहा जाता है। एक हेक्टेयर से कम भूमि वालों को सीमांत कृषक कहा जाता है। ठीक है, आप सीमांत कृषक के बारे में और जानना चाहते हैं या फिर कृषक के जो टाइप हैं, ठीक है, उनके बारे में जानना चाहते हैं, तो मैंने पहले एक इकोनॉमिक का, जी हाँ, इकोनॉमिक का एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया, उसमें बहुत डिटेल से मैंने बताया है इन सभी चीज़ों को। ठीक है, तो आप उसको भी जा करके देख सकते हैं। तो ऑप्शन बी आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। प्रदेश, उत्तर प्रदेश की सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल, नकदी फसल यानी कि कैश क्रॉप्स, ऐसी फसल जिसको बेच करके तुरंत से क्या हो, नगद, नगद है ना, बिजनेस कर सकते हैं उस काम, वहां पर हमें क्या है, एक राशि मिले। तो ऐसी कौन सी है, इसमें चार ऑप्शन है आपके पास, जौ, गन्ना, गेहूं और दलहन। तो इसमें जो शुगर केन है, गन्ना है, उसको कैश क्रॉप्स कहा जाता है। उत्तर प्रदेश की ये सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल है, ऑप्शन बी आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? ठीक है, जो पहला वीडियो है, मैंने इससे पहले जो UP SPECIAL का वीडियो अपलोड किया था उसमें भी एक मैं आपको आंदोलन बताया था, एका आंदोलन। ठीक है, और उसमें मैंने उस वीडियो में भी ये भी आपसे कहा था कि आपको क्या करना है, आपको क्वेश्चन तो देखना ही है, आंसर तो आपको याद करना ही, साथ में ये भी देखना है कि आपको आपके एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, यानी विविध क्षेत्रों से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो उसी तरीके से आप अपनी तैयारी करें। तो यहाँ पर कह रहा है कि उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किया। ऑप्शन बी आपका सही होगा, ठीक है। मैंने यहाँ पर बात की एका आंदोलन की, तो इसकी शुरुआत 1921 में की गई थी, ठीक है ना। कि कब की गई? 1921 में की गई थी। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसमें जो चौथा ऑप्शन है चौधरी चरण सिंह, ठीक है, इन्हें भी किसान नेता कहा जाता है। ये क्या थे? भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कत्था किस वृक्ष से बनाया जाता है? कत्था यानी कैटचू किस वृक्ष से बनाया जाता है? जो कत्था है आपका, यह आपके खैर के पेड़ से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। कत्था बहुत से आप यूपी के निवासी हैं, आप अच्छी तरीके से जानते होंगे कत्था के इसमें पान वगैरह में खाने में इसको यूज़ किया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा, खैर के पेड़ से इसको प्राप्त किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, पांचों क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश में उगाई गई निम्नलिखित फसलों में से किसकी अवधि न्यूनतम है, यानी कि सबसे कम समय में कौन तैयार होने वाली कौन सी फसल है जो बहुत ही कम समय में तैयार हो जाती है? तो ये फसल है आपकी मूंग की फसल, ऑप्शन डी आपका सही होगा, ठीक है। मूंग की बुआई कब की जाती है? अप्रैल महीने में की जाती है और जून में इसकी कटाई कर ली जाती है, यानी कि जून 10 जून आने आने तक लगभग मूंग की कटाई हो जाती है, ठीक है। लगभग दो महीने से भी कम अवधि में ये तैयार होने वाली फसल है, तो ऑप्शन डी आपका सही होगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा। आप किसी अन्य टॉपिक पर भी वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना सजेशन दे सकते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में तात्या टोपे ने किस जगह पर क्रांति का संचालन किया? आप सभी जानते हैं तात्या टोपे मूलतः कहाँ के थे? ये ये मूलतः महाराष्ट्र के थे, ये मराठी थे, ठीक है ना। और इनका जो मूल नाम है वो क्या है? रामचंद्र पांडुरंग राव इनका मूल नाम है, ठीक है। तो इन्होंने कालपी में अठारह सॉरी कानपुर में कानपुर में ऑप्शन सी आपका, कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया। बाद में ये झांसी चले गए, कालपी चले गए, वहां पर इन्होंने रानी लक्ष्मीबाई को भी आंदोलन में सहयोग किया था। तो ऑप्शन सी आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब शुरू की? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा आपका पूछा भी जाता है। तो किसान मित्र योजना जो है वो कब शुरू की गई है, क्वेश्चन कह रहा है आपका। तो ये अट्ठारह जून, कब? 18 जून 2001 को यह योजना शुरू की गई थी। ऑप्शन डी आपका सही होगा। तो याद रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं आठवां। उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह, आप सभी ने राजकीय चिन्ह देखा होगा कुछ इस तरीके से बना होता है, ठीक है। यहाँ पर ऐसे, फिर यहाँ पर दो मछलियां बनी होती हैं, ऊपर यहाँ पर एक धनुष बाण बना होता है, ठीक है ना। तो राजकीय चिन्ह में नहीं है। देखिए क्वेश्चन भी बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है ना। आपको जल्दी जल्दी में क्वेश्चन नहीं पढ़ना है क्योंकि आप गलत भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, इसलिए क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़िए। क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में नहीं है, तो क्या नहीं है मैंने आपको बता दिया एक, तो मोर नहीं है उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में, ऑप्शन डी आपका सही होगा। क्या क्या है? मछलियाँ हैं, ये ऐसी धाराएं हैं, ये नदी जो धाराएं बनी हुई हैं, जो लाइन्स बनी हुई हैं, ठीक है ना, वाई के आकार की ये नदियाँ हैं, गंगा जमुना सभ्यता को दर्शाती हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश में। और ऊपर जो ये धनुष बाण है ये प्रभु श्री रामचंद्र को इसके काल को दर्शाता है और ये मछलियाँ जो मुगल काल को दर्शाती हैं। इस तरीके से यानी कि जो हमारा राजकीय चिन्ह है ये विविधता को पूरे दर्शाता है, ठीक है, अलग अलग सभ्यताओं को दर्शाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कब हुआ? देखिए लास्ट वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया था चौरी चौरा कांड के बारे में। अब इसमें क्या हुआ, काकोरी षड्यंत्र कांड आ गया। तो यह आपका कब हुआ था, ये क्वेश्चन कह रहा है। तो यह आपका 9 अगस्त, ठीक है, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पर 25 की जगह 9 होना चाहिए। 9 अगस्त 1925 को आपका ये काकोरी षड्यंत्र कांड हुआ था। अच्छा, क्यों हुआ, क्या हुआ था इसमें? तो जो इसमें क्या है, भारतीयों को अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए असलहे चाहिए थे, असलहे यानी कि हथियार चाहिए, तो हथियार के लिए उनको काफ़ी मुद्रा चाहिए था, पैसे चाहिए थे, तो उन्होंने एक ट्रेन लूटी थी, ठीक है ना, ट्रेन लूटी थी। और ट्रेन में क्या था, ब्रिटिश सरकार का खजाना था, तो बेसिकली उसका खजाने को लूटने का मेन उद्देश्य था। तो ये उसमें काकोरी षड्यंत्र कांड हुआ था। लखनऊ में, लखनऊ जिले में एक जगह है काकोरी, वहाँ पर यह घटना हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश में राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कहाँ स्थित है? और state archaeological museum located in Uttar Pradesh, ठीक है, तो कहाँ पर है? ये आपका इत्र नगरी कन्नौज में स्थित है। ऑप्शन डी आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कर्मा लोक नृत्य, देखिए आपको विविधता भी देखनी चाहिए कि आपका क्वेश्चन किस किस टॉपिक से पूछ रहा है। देखिए अब यहाँ पर फोक डांस से भी क्वेश्चन आ गया। कर्मा लोक नृत्य है यानी कि ये किस क्षेत्र का है, तो ये जो कर्मा लोक नृत्य है ये सोनभद्र का है, ठीक है ना। और इसका जो आयोजन किया जाता है यानी कि कौन इसके द्वारा, कौन इसको खेलता है, किसके द्वारा इसको आयोजन किया जाता है और कब आयोजित आयोजन किया जाता है, तो इसका आयोजन अगस्त महीने में किया जाता है और गोंड जनजाति के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। जनजाति भी याद रखें और महीना भी याद रखें। और आप देख रहे हैं अगस्त चल रहा है और आपका एग्जाम भी होने वाला है, तो एग्जाम में आपसे क्या ये पूछा जा सकता है, एग्जाम में आपका ये बन सकता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। शाकंभरी देवी मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? मेले से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो शाकंभरी देवी मेले का आयोजन आपका सहारनपुर में किया जाता है। ऑप्शन डी आपका सही होगा, ठीक है। ये आपका एमसीक्यूज वीडियो है। इसके बाद आपके जो वीडियोस आएंगे वो सारे फैक्ट वाले वीडियो आएंगे, तो आपको और भी बहुत सारे फैक्ट भी क्लियर हो जाएंगे, यानी कि एग्जाम से पहले आपकी UP SPECIAL की एक अच्छी तैयारी हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सुलह कुल उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला आपका ये फेस्टिवल है, सुलह, सुलह कुल फेस्टिवल। तो इसका आयोजन आपका आगरा में किया जाता है। कहाँ पर? आगरा में। ऑप्शन डी आपका सही होगा। आगरा किसके द्वारा बसाया गया? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कौन सा त्यौहार थारू लोग शोक के रूप में मनाए जाते हैं? बहुत ही ज्यादा पूछे जाने वाला थारू जनजाति उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। उत्तर प्रदेश में मुख्यतः कौन सी जनजाति पाई जाती है? थारू जनजाति पाई जाती है और तराई क्षेत्र में पाई जाती है। कहाँ पर? तराई क्षेत्र में। तो जो ये जो दशहरा का, सॉरी, दीपावली का त्यौहार है, ऑप्शन बी आपका, ठीक है। दीपावली का जो त्यौहार है थारू जनजाति के द्वारा शोक के रूप में मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, किस स्थान पर उत्तर प्रदेश में एक नाभिकीय ऊर्जा परियोजना है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट आपका कहाँ पर स्थित है? तो ये बुलंदशहर में एक जगह है नरौरा, ठीक है, वहाँ पर आपका ये नाभिकीय ऊर्जा परियोजना है, ठीक है, न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट आपका स्थित है, कहाँ? नरौरा बुलंदशहर में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, सोलहवां, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति शेड्यूल्ड ट्राइब्स प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? यानी कि कहाँ पर सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति है? तो खीरी जिले में, खीरी जिले में सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति है, ऑप्शन सी आपका सही होगा। देखिए जनसंख्या वाला भी क्वेश्चन आ गया, तो आपको जनसंख्या भी दे करके जाना है। आगे बढ़ते हैं, सत्रहवां, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर। अब देखिए नदियों से और नहरों से संबंधित क्वेश्चन आ गया, तो इस तरीके से इन क्वेश्चन को भी देखना है। तो उत्तर प्रदेश की जो सबसे लंबी नहर है वो है आपकी शारदा नहर, ऑप्शन डी आपका सही होगा। तो ये जो शारदा नहर है आपकी, ये यूपी और नेपाल सीमा के समीप शारदा नदी के किनारे बनबसा, कौन सा स्थान है? बनबसा स्थान से ये निकली हुई है, ठीक है ना, याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, कंफ्यूजन अगर हो रहा है, आप कोई चीज़ पूछना चाहते हैं, कोई डिस्कस कर सक-, करना चाहते हैं, तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिएगा। उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ का कारखाना कहाँ स्थित है? Artificial rubber factory located in Uttar Pradesh कहाँ पर है? तो ये गाजियाबाद में है, ऑप्शन ए आपका सही होगा, ठीक है, ऑप्शन ए कृत्रिम रबड़ का कारखाना। आगे, उत्तर प्रदेश में रॉक फॉस्फेट कहाँ पर पाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में जो रॉक फॉस्फेट है ये वो बांदा में पाई जाती है। कहाँ पर? बांदा में पाई जाती है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? यानी कि जो यहाँ पर स्थानीय है, यानी कि जो पंचायत स्तर है यहाँ पर, ठीक है, यानी जो लोकल है गांव में स्तर में, तो किस प्रकार का यहाँ पर शासन पाया जाता है? तो यहाँ पर त्रिस्तरीय शासन पाया जाता है, ऑप्शन सी आपका सही होगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में त्रिस्तरीय स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार पूछा भी जाता है। तो यह आपका कहाँ मिलता है? झांसी में ये दोनों गली मिलते हैं आकर के, दोनों गलियारे, यानी कि चौराहा कहा जाता है, ठीक है ना, इसको उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम का चौराहा किसे कहा जाता है? झांसी को कहा जाता है। झांसी आप सभी जानते हैं रानी लक्ष्मीबाई का जहाँ से संबंध है। अच्छा, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ हुआ था, क्या आप बता सकते हैं? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। आगे, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में मंडलों व जनपदों की संख्या है, तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में अट्ठारह मंडल और पिछहत्तर जनपद हैं, सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है ना। तो याद रखिए, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही होगा, अठारह मंडल और पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। तेईसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दो हज़ार की जनगणना के आधार पर उत्तर प्रदेश में साक्षर महिलाओं का प्रतिशत कितना है? यानी कि लिटरेट जो वुमेन है इनकी संख्या, इनका जो परसेंटेज है वो कितना है? वो है आपका 57.2 परसेंट, ऑप्शन डी आपका सही होगा, ठीक है। और ये तो हो गया पुरुषों का, अगर बात करें, सॉरी ये हो गया महिलाओं का, अगर पुरुषों की बात करें तो वो है आपका 77.2, ठीक है। अगर आप इसका एवरेज निकालेंगे, ठीक है, तो एवरेज 67। तो इस तरीके से आपसे अगर पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश में साक्षरता का क्या प्रतिशत है तो 67% के आसपास है। तो इस तरीके से आप अगर आपको एक पता है, ठीक है, देखिए बिल्कुल लगातार 57, 67, 77, तो इस तरीके से आप एवरेज निकाल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं चौबीसवां क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में सबसे कम क्षेत्रफल किस जिले का है, यानी कि जो सबसे छोटा जिला है वो कौन सा है? वो है आपका संत रविदास नगर। सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला है संत रविदास नगर, ऑप्शन डी आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? अच्छा देखिए मैंने आपसे अभी ऊपर क्वेश्चन पूछा था और यहाँ पर वो क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो आगरा शहर की स्थापना किसने की? सिकंदर लोदी, लोदी वंश का शासक सिकंदर लोदी, उसने आगरा की स्थापना की थी। बाद में यहाँ पर इब्राहिम लोदी और क्या बाबर का युद्ध हुआ, उसके इब्राहिम लोदी आखिरी शासक था, ठीक है। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, आप सभी को पता होगा, ठीक है ना, बाबर और इब्राहिम लोदी के बाद उसके बाद यहाँ पर मुगल का शासन शुरू हो गया, दिल्ली में यहाँ पर शासन हो गया, उसके बाद धीरे धीरे शासन बढ़ता ही गया। आप बाकी आप सभी लोग अच्छी तरीके से परिचित हैं। आगे बढ़ते हैं, ठुमरी गायिका गिरजा देवी संबंधित हैं, बहुत ज़्यादा फेम, एक फेमस हस्ती से भी आपको क्वेश्चंस बनता है। तो जो गिरजा देवी हैं इस, इनका संबंध है बनारस घना घराना से। कहाँ से संबंधित है? बनारस घराना से, ऑप्शन ए आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं सत्ताईसवां क्वेश्चन, किस नगर को भारत का सिराज कहा जाता है? तो जो सिराज क्या है? सिराज ईरान का एक शहर है। यहाँ पर इसे जो ईरान में जो शहर है सिराज, उसको फूलों का शहर भी कहा जाता है, उसे शराब का शहर भी कहा जाता है, उसे मंदिरों, देवियों, धर्म स्थल भी कहा जाता है। तो इस प्रकार प्रकार से वहाँ पर बहुत विविधता है। तो यहाँ पर भारत का सिराज किसे कहा जाता है? जौनपुर को, ठीक है, ऑप्शन सी आपका सही होगा, जौनपुर को भारत का सिराज कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, भावर क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? आप सभी जानते हैं कि चार भागों में भारत की मिट्टी को बांटा जाता है, भाबर, तराई, बांगर और खादर। तो जो भाबर क्षेत्र है उसमें किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो ककरीली पथरीली आपकी भाबर क्षेत्र में मृदा पाई जाती है, ठीक है ना, ऑप्शन बी आपका सही होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, उनतीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में निम्न नदियों में से किन के उद्गम हिमालय से नहीं है, ठीक है। तो इसमें से जो आपकी रामगंगा है, ठीक है, और जो शारदा है, ठीक है, इनका हिमालय की तलहटी से इनका निकास है। लेकिन, लेकिन जिनका उद्गम नहीं है, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नहीं है, तो एक तो गोमती है, ठीक है, और दूसरी है आपकी क्या, बेतवा, ठीक है, ऑप्शन ए और सी, यानी कि कौन सा कूट आपका सही होगा और कूट सही होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन एक व तीन। गोमती और बेतवा ये हिमालय से नहीं निकलती हैं, ठीक है। बेतवा क्या है? यमुना की सहायक नदी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश में पुरातत्व विभाग की स्थापना कब की गई थी? डिपार्टमेंट ऑफ आर्कियोलॉजी, तो इसकी जो स्थापना है वो 1951 में की गई थी, ऑप्शन ए आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, 31 क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किसका प्रयोग राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में किया जा रहा है? नेशनल वाटरवेज के रूप में इसका प्रयोग किया जा रहा है। तो ये जो स्थान है आपका ये है इलाहाबाद व हल्दिया के मध्य गंगा का, ठीक है। इलाहाबाद यानी कि कह सकते हैं आप प्रयागराज, तो प्रयागराज व हल्दिया के मध्य गंगा का जो मार्ग है उसको नेशनल वाटरवेज के रूप में प्रयोग किया जा रहा है। आपको वाटरवेज भी याद रखना है साथ साथ में, ठीक है, आपके जो भारत के कौन कौन से मेजर पोर्ट हैं, ठीक है, बंदरगाह हैं, उनको जरूर से याद रखिए। पूर्वी तट के बंदरगाह याद रखिए और पश्चिमी तट के भी बंदरगाह याद रखिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश में कृत्रिम अंग निर्माण निगम कहाँ है? Artificial limb manufacturing corporation in Uttar Pradesh, तो यह है आपका कानपुर में। कहाँ पर? कानपुर में, ऑप्शन ए आपका सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो यूपी में जो सबसे ऊंचा बांध है वो है रामगंगा बांध, ऑप्शन डी आपका सही होगा। इसे कालागढ़ बांध भी कहा जाता है, ठीक है। कौन सा बांध कहा जाता है? कालागढ़ बांध भी इसको कहा जाता है, याद रखिए। अगर कालागढ़ बांध भी पूछ रहा है तो आपको पता होना चाहिए इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, गोविंद बल्लभ पंत सागर कहाँ स्थित है? तो गोविंद, अगर आप मैप देखेंगे, ठीक है ना, तो वहां पर आप पता चल जाएगा, क्या पता चल जाएगा कि गोविंद, गोविंद बल्लभ पंत सागर कहाँ है। तो ये आपका सोनभद्र जिले में है, ठीक है। अब मान लीजिए जो जैसा यूपी का ऐसा मैप है कुछ इस तरीके से, ठीक है, तो ये जो जगह है नीचे इस तरह से लटकती हुई एक जगह है, तो उसको वो है आपका सोनभद्र जिला। तो सोनभद्र जिले में ही आपका गोविंद बल्लभ पंत सागर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में झांसी के किले पर अंग्रेजों का अधिकार कब हुआ? जब रानी लक्ष्मीबाई हार गई, ठीक है, लड़ते लड़ते अंग्रेजों से वीरगति को प्राप्त हो गई, तो उसके बाद अंग्रेजों ने उस पर अधिकार कर लिया, क्योंकि दत्तक पुत्र को उन्होंने उसको मानने से इनकार कर दिया था, ठीक है ना। क्यों अंग्रेज कह रहे थे कि मैं दत्तक पुत्र, दत्तक पुत्र की पॉलिसी को नहीं मानूंगा, यानी कि अब झांसी में कोई उत्तराधिकारी बचा नहीं है, तो यानी कि अब हमारा अधिकार होगा। तो 5 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को, ठीक है, अंग्रेजों ने झांसी के किले पर अधिकार कर लिया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। पंचायत चुनाव, ठीक है, पंचायत चुनाव लड़ने हेतु एक व्यक्ति की आयु होनी चाहिए, यानी कि आप प्रधान बनना चाहते हैं तो आपकी एज क्या होनी चाहिए। अभी आप सभी जानते हैं कि कुछ दिन पहले ही प्रधानी के चुनाव हुए थे, उसके रिजल्ट भी आए थे, ठीक है ना, बहुत से नवयुवक भी प्रधान आपके बने हैं। तो पंचायत चुनाव लड़ने हेतु एक व्यक्ति की आयु होनी चाहिए 21 वर्ष, ऑप्शन बी आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। चरकुला प्रमुख लोक नृत्य है, यानी देखिए यहाँ पर फिर से एक फोक डांस का क्वेश्चन आ गया। तो जो चरकुला लोक नृत्य है ये ब्रजभूमि का नृत्य है, ऑप्शन बी आपका सही होगा। इसमें जो डांस करने वाले लोग हैं ये अपने सर पर, अ, स्टोरी में, यानी कि ऐसे सर पर, ठीक है, मान लीजिए सर है तो सर के ऊपर दिए रख करके उसको स्टोरी वाइज सजाते हैं, ठीक है, पहले फर्स्ट फिर सेकंड थर्ड, इस तरीके से काफ़ी ऊंचा गुंबद टाइप में बनाते हैं और फिर उसको रख करके सर पर डांस करते हैं। तो ये ब्रह्म ब्रजभूमि का ये डांस है, चरकुला डांस, और पूछा भी जाता है काफ़ी। आगे बढ़ते हैं, गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय है, तो गौतम बुद्ध नगर का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ग्रेटर नोएडा में है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के भंडार कहाँ पर पाए गए? Where are the deposits of uranium found in Uttar Pradesh? तो यूरेनियम के जो भंडार पाए गए हैं वो हैं ललितपुर में। ऑप्शन ए आपका सही होगा। कहाँ पर? ललितपुर में। ठीक है, वीडियो पसंद आ रहा तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा। कोई सवाल कोई सुझाव तो आप वो भी हमसे आप डिस्कस कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। निम्न में से किस हेतु फर्रुखाबाद जाना जाता है? देखिए फिरोजाबाद नहीं है, यहाँ पर फर्रुखाबाद है, ठीक है। तो फर्रुखाबाद आपने छपाई के कामों के लिए जाना जाता है, छपाई फर्मा उद्योग के लिए जाना जाता है, ठीक है ना। जरी का काम होता है, किसका? जरी का, ठीक है। ऑप्शन बी आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। उत्तर प्रदेश खादी, यहाँ पर खड़ी नहीं होगा, यहाँ पर खादी होगा। खादी ग्रामोद्योग की स्थापना हुई थी, तो उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग की स्थापना 1960 में हुई थी। ऑप्शन बी आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। यूपी में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध स्थल है, यानी कि जैन धर्म एवं बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है। कौन सा ऐसी जगह है? वो है कौशाम्बी। ऑप्शन बी आपका सही होगा। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन बी आपका सही होगा, कौशाम्बी। याद रखिए, काफी पूछा जाता है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना की गई थी। Uttar Pradesh state tourism development corporation limited was established in, कब हुई थी? तो इसकी स्थापना 1974 में की गई थी। ऑप्शन ए आपका सही होगा, वर्ष 1974 में की गई थी। आगे बढ़ते हैं, आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन लेते हैं। जलोढ़ मृदा में किस रसायन की प्रचुरता रहती है? Which chemical is abundant in alluvial soil? ठीक है, तो किसकी प्रचुरता रहती है? तो पोटास एवं चूना, ठीक है ना। जो एलुवियल सॉइल है, जलोढ़ मृदा है, उसमें किस रसायन की प्रचुरता रहती है? पोटासियम चूना की अधिकता रहती है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। आपको वीडियो कैसा लगा, आप और कोई वीडियो चाहते हैं किसी अन्य प्रकार का, किसी अन्य टॉपिक का, तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। पसंद आ रहा तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा, ठीक है। आप लाइक शेयर करते हैं तो ऐसा लगता है कि हमारी मेहनत सफल हो रही है। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से सब्सक्राइब कीजिए और पहला वाला वीडियो जा करके जरूर से देखिएगा, तभी तैयारी का असली मज़ा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।